बच्चों को नमस्कार। आज हम आपकी वर्कशीट नंबर अट्ठावन, क्लास नौवीं विज्ञान, जो कि आपको 20 नवंबर को करनी है, वो डिस्कस कर रहे हैं। आज हम द्रव्यमान और भार के बीच में अंतर के बात करेंगे कि किसी भी वस्तु के द्रव्यमान और भार में क्या अंतर होता है। तो किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है। अगर किसी वस्तु का जड़त्व जितना अधिक होगा, उसका द्रव्यमान उतना ही अधिक होगा, या इसको यूँ भी कह सकते हैं किसी वस्तु का द्रव्यमान जितना अधिक है, उसका जड़त्व भी उतना ही अधिक होगा। जड़त्व का मतलब क्या होता है कि उस वस्तु को गति में लाने के लिए उतनी ही अधिक ताकत हमें लगानी पड़ेगी। और किसी भी वस्तु का जो द्रव्यमान होता है, उसके अंदर मौजूद कुल पदार्थ की मात्रा होती है। जबकि वस्तु का भार एक बल है जिसके ये पृथ्वी की ओर आकर्षित होता है। वस्तु का द्रव्यमान स्थान के में परिवर्तन के हिसाब से नहीं बदलता। ये आपको ध्यान में रखना है कि द्रव्यमान हमेशा स्थिर रहता है, चाहे कहीं पर भी आप चले जाओ। वस्तु का चंद्रमा पर भार कितना होगा, उसके हिसाब से हमने गुरुत्वाकर्षण के सार्थक नियम से ये जो हमारा फॉर्मूला था उसके अंदर हमने ये चंद्रमा के ऊपर निकाला वस्तु का भार और ये उसके हिसाब से पृथ्वी के ऊपर। दोनों समीकरणों को हमने जो है रेशियो निकालने के लिए एक दूसरे के ऊपर रखा तो हमें जो है ये मिलेगा एक बटे छः, मतलब वस्तु का चंद्रमा पर भार पृथ्वी के भार के एक बटे छः होगा। तो यदि आपका पृथ्वी पे भार 48 न्यूटन है तो चंद्रमा पर यह घटकर जो है 8 न्यूटन हो जाएगा। 48 को आप 6 से करोगे तो ये आपको 8 आ जाएगा। कुछ और जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें, वस्तु पर पृथ्वी का आकर्षण बल वस्तु का भार कहलाता है और फॉर्मूला है W is equal to M on G. वस्तु का भार एक बल है जिसका परिमाण और दिशा दोनों होते हैं। तो ये आपका जो है दोनों चीज़ें होती हैं वस्तु के भार के अंदर, मतलब परिमाण, मैग्नीट्यूड और दिशा भी होती है। किसी भी वस्तु का अन्य ग्रह या उपग्रह पर भार उस स्थान पर द्वारा वस्तु पर लगे गुरुत्वाकर्षण बल के कारण बदलता है, जबकि द्रव्यमान नहीं बदलता। ये भी हमने बात की थी कि द्रव्यमान कभी भी नहीं बदलेगा, सिर्फ भार बदलेगा। और क्योंकि चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी से कम है, इसलिए चंद्रमा के ऊपर जो है वस्तु का भार भी कम हो जाएगा। द्रव्यमान की इकाई की अगर बात करें तो वो हम किलोग्राम लेते हैं और भार की न्यूटन। तो अगर कोई 10 किलोग्राम द्रव्यमान वाली किसी वस्तु का पृथ्वी पर भार जो है W is equal to M G है, दैट मीन्स जी जो है आपका 9.8 लेना है, तो उसका जो है यहाँ भार हो जाएगा 48 न्यूटन। तो इसी तरह से अगर आपका जो है 60 के जी जो है द्रव्यमान है, तो अगर आपको भार निकालना है तो 60 इंटू नाइन पॉइंट एट करोगे तो आपका जो भी आएगा न्यूटन के अंदर वो भार हो जाएगा। क्वेश्चन आंसर्स देख लेते हैं। चंद्रमा पर क्यों एक वस्तु का भार चंद्रमा और पृथ्वी किस पर कम होगा, कारण स्पष्ट कीजिए। क्योंकि चंद्रमा पर होगा, वहाँ पर गुरुत्वाकर्षण बल जो है कम होगा और इसलिए अपना वजन, आपका वजन कम चंद्रमा पर कम होगा। किसी वस्तु के चंद्रमा पर भार को ज्ञात करने के लिए गणितीय सूत्र परिकृत कीजिए। अगली स्लाइड में आप देख लोगे।
किसी भी ग्रह पर किसी वस्तु का भार कौन से कारक पर निर्भर करता है? गुरुत्वाकर्षण बल पर निर्भर करता है। और यदि एक व्यक्ति का चंद्रमा पर भार दस न्यूटन है तो पृथ्वी पर कितना होगा? चंद्रमा बराबर, चंद्रमा पर वस्तु का वज़न बराबर एक पॉइंट छः इंटू पृथ्वी पर वस्तु का वज़न तो पृथ्वी पर वस्तु का भार बराबर छः इंटू यहाँ पृथ्वी नहीं, चंद्रमा आएगा। चंद्रमा पर वस्तु का भार तो चंद्रमा पर दस था तो पृथ्वी पर हो जाएगा साठ। और ये आपका जो है वस्तु पर चंद्रमा का भार जो निकालना था, इसमें आप इक्वेशन भी लिख सकते हो, खाली एक इक्वेशन ये लिखो, फिर दूसरी ये लिखो, ठीक है ना? गुरुत्वाकर्षण के साथ नियम के अनुसार ये, उसके बाद में ये यहाँ सोल्व करके यहाँ तक। सबसे इम्पोर्टेंट ये है, चंद्रमा पर वस्तु का भार बराबर एक बटे छः इंटू पृथ्वी पर वस्तु का भार। उम्मीद करते हैं आपको वर्कशीट पसंद आएगी। देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.